हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ राधा। मेरे चैनल radha swada में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं बनाऊंगी टमाटर की बहुत ही स्पेशल खट्टी Meethi chutney, जिसे बनाना तो बहुत ही आसान है और ये खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। इसे बनाने में हमने चीनी का यूज़ नहीं किया है, गुड़ का यूज़ किया है और ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। आप इस चटनी को एक बार ज़रूर ट्राई करें, मुझे पूरा उम्मीद है कि आपको ये चटनी बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगी। तो चलिए फ्रेंड्स, टमाटर की इस खट्टी Meethi chutney को बनाना शुरू करते हैं। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। टमाटर की खट्टी Meethi chutney बनाने के लिए गैस पे मैंने एक पैन रखा है। हम इसमें लगभग दो बड़ा चम्मच तेल डालेंगे और तेल को गर्म होने देंगे। तेल हमारा लगभग गर्म हो चुका है। हम इसमें डाल देंगे आधी छोटी चम्मच जीरा और आधी छोटी चम्मच सरसों। दोनों को हम थोड़ा सा चटकने देंगे। देखिए भून चुके हैं। अब हम इसमें एक लाल मिर्च को तोड़ के डाल देंगे। अगर आप ज़्यादा तीखा पसंद करते हैं तो एक के जगह पे दो भी मिर्च डाल सकते हैं और इसे भी हम थोड़ा सा भून लेंगे। देखिए भून चुके हैं और मैंने यहाँ पे लिया है तीन टमाटर जिसे मैंने काट लिया है और ये टमाटर पूरी तरह से पका हुआ नहीं है, थोड़ा सा कच्चा और पका हुआ टमाटर मिक्स है। तो इसी तरह का टमाटर आप भी लें, इससे बहुत ही अच्छा चटनी का टेस्ट आता है, थोड़ा सा खट्टा मीठा। तो अब हम इसे कवर करके टमाटर को गलने देंगे लगभग दो से तीन मिनट। गैस का फ्लेम मैंने मीडियम टू लो रखा है। अब इसे हम कवर कर देते हैं और टमाटर को गलने देते हैं। दो से तीन मिनट हो चुके हैं, हम कवर हटा के देख लेते हैं। देखिए हमारा टमाटर लगभग सॉफ्ट हो चुका है, इसे हम मिक्स कर लेते हैं। देखिए टमाटर अच्छे से गल चुका है। अब हम इसमें डालेंगे एक इंच अदरक कद्दूकस किया हुआ और लगभग सौ ग्राम के करीब मैंने यहाँ पे गुड़ लिया है, इसे हम डाल देते हैं। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ले सकते हैं और इसे हम मिक्स कर लेंगे। साथ ही हम इसमें डाल देंगे स्वाद के अनुसार नमक। लगभग आधी छोटी चम्मच से भी कम नमक डालें, बहुत ज़्यादा नमक ना डालें। और इसे हम मिक्स कर लेंगे। गुड़ को हम गलने देंगे। तो यहाँ पे देखिए गुड़ हमारा थोड़ा सा मेल्ट हो चुका है, लगभग एक से डेढ़ मिनट हो चुके हैं। अब मैं इसमें ऐड करूँगी आम का अमावट, जो मार्केट में बहुत ईजिली मिल जाता है। ये मैंने एक बड़ा पैकेट का आधा हिस्सा लिया है, जिसे मैंने चॉप कर लिया है। इसे मैं चटनी में डाल दूँगी। इसे आप ज़रूर डालें चटनी में, इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है, इसे स्किप ना करें। और इसके साथ मैं इसमें एक बड़ा चम्मच किशमिश भी ऐड कर दूँगी। सभी चीज़ों को हम मिक्स कर लेंगे और गैस का फ्लेम अभी हम बिल्कुल लो कर देंगे। इसे हम अभी कवर कर देंगे और लगभग पाँच से छः मिनट हम इसे गलने के लिए छोड़ देंगे ताकि सभी चीज़ें अच्छे से गल जाए और एक दूसरे के साथ मिक्स हो जाए। आप इसे बीच-बीच में एक दो बार चला भी सकते हैं। तो हम इसे कवर करके छोड़ देते हैं।
पाँच से छः मिनट हो चुके हैं, हम कवर हटा के देख लेते हैं। देखिए सभी चीज़ें लगभग गल चुकी है तो हम इसे मिक्स कर लेंगे और इसे इस तरह से करते हुए हम इसे लगभग डेढ़ से दो मिनट और चलाते हुए पकाएँगे। गैस का फ्लेम हम मीडियम कर देंगे ताकि हमारी जो चटनी है थोड़ा सा और गाढ़ा हो जाए और हम इस तरह से स्पैचुला की मदद से इस तरह से प्रेस करते हुए हम एक से डेढ़ मिनट और पकाएँगे चटनी को। डेढ़ से दो मिनट मैंने चटनी को इस तरह से करते हुए पका लिया है और चटनी देखिए बहुत ही अच्छा गाढ़ा हो चुका है। अब मैं गैस का फ्लेम बंद कर दूँगी। ठंडा होने के बाद चटनी और भी गाढ़ा हो जाएगा। तो मैं इसे एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लेती हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स, हमारी टमाटर की खट्टी Meethi chutney बनके तैयार है और ये बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट बना है। और देखिए इसका टेक्सचर कितना अच्छा हुआ है। आप इसे ज़रूर ट्राई करें। इसे आप एक बार बना के स्टोर करके भी रख सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट बना है। तो आप इसे ज़रूर ट्राई करें और मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताएँ कि आपको रेसिपी कैसी लगी है। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलें और चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो फिर मिलते हैं किसी नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए थैंक यू, बाय।